इन पौधों को थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि ये काफ़ी घने नहीं हैं। जब मैंने कटिंग की थी तो ये इतने घने थे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं दो पौधों को कि वो थिनिंग से पहले कैसे थे और थिनिंग के बाद कैसे दिख रहे हैं। आप जितने भी पौधे देखेंगे ये एक साल के, लगभग सवा साल के पौधे हैं ये देखिए, और इनमें कितना छीदापन है ये देखिए। अब ये हम क्यों करते हैं और क्या आवश्यकता है और आपको क्यों करनी चाहिए, आज का विषय यही है, यानी कि कटाई के बाद छटाई की महत्ता, और वो भी छोटे पौधों में। आइए मैं आपको कुछ पौधों के पास ले चलता हूँ जिनकी मैंने फ़ोटो ली थी कि वो छटाई से पहले कैसे थे और छटाई के बाद कैसे लग रहे हैं। इन पौधों के नीचे कितने पत्ते पड़े हुए हैं, ये सब वो शाखाएं हैं जो हमने हटाई हैं। आप देख लीजिए कि इनके नीचे कितने पत्ते हैं और ये हमने किस प्रकार हटाई हैं। अब आप इस पौधे को देखिए, इसमें से हमने अभी भी कोई रह गई, जैसे ये देखिए ये सकर हैं, ये शाखाएं बढ़ती नहीं हैं तो इनको भी हमें हटा देना चाहिए। जो मुख्य सिद्धांत है छटाई का वो ये है कि आपको केवल वही शाखाएं रखनी है कि जिनसे आपको आगे आकर कटिंग करनी है और उनसे जो नए कल्ले सर्जित होंगे उन पर फल लेंगे। इस पौधे में कहीं भी ये इतने पत्ते नीचे पड़े हैं जो हमने हटाए हैं और कुछ बड़ी-बड़ी शाखाएं भी काट दी हैं। अब आप देखिए कि कहीं भी किसी शाखा कोई किसी दूसरी शाखा के ओवरलैप नहीं है, यानी उसे नहीं उसके साथ कंपटीशन है। और पौधा कितना हरा भरा है, इतनी ठंड पड़ गई है कि उसके बाद भी ये पौधा हरा भरा है और इसका जो स्ट्रक्चर है देखिए कितना मजबूत हमने बना लिया। अब इसमें प्रचुर मात्रा में धूप लगेगी, प्रचुर मात्रा में इसमें हवा आएगी और इसको कहीं भी कोई फंगस आदि का कोई भी अटैक नहीं होगा। जो हमने, आप देखेंगे कि ये मैंने जो कटिंग की थी सबसे पहले ये वाली, यहाँ से मैंने तीन शाखाएं रखी थी, एक दो तीन, ये शाखाएं रखी। अब मैंने इनको काट दिया था सितंबर में, एक दो तीन, इन तीनों को यहाँ से सितंबर में काट दिया था मैंने। अब इनसे देखिए, इससे तीन शाखाएं मिली मेरे को। शाखाएं बहुत थी, मैंने यहाँ से भी हटा दिया, इसमें ये भी हटा दिया, ये भी हटा दिया, ये भी हटा दिया, तो ये जो नीचे पड़ी हैं ये सब वही हैं। और अब ये शाखाएं मैं रखूँगा तो आप थोड़ा ये समझने की कोशिश करिए कि ये जो ये तीन शाखाएं हैं इनको मैं मई तक बढ़ाऊंगा, यानी अप्रैल के अंतिम सप्ताह तक ये शाखा इतनी बड़ी हो जाएंगी। और जो मुझे मिलेगी एक फीट की शाखा, ये देखिए अभी इस शाखा को ये पकी नहीं है, ये अभी कटिंग करने लायक नहीं है। ये देखिए यहाँ पे, ये सिर्फ इसमें एक दो तीन पत्तों तक ही पकी है, वो भी पूरी नहीं पकी। मुझे चाहिए ये शाखा यहाँ तक पकी हुई। जब ये शाखा यहाँ तक पक जाएगी, यानी ये इतनी लंबी हो जाएगी, तो मैं इसकी मई के प्रथम सप्ताह में कटिंग करूँगा और फिर इसमें मैं पानी दे दूँगा। पौधा चूँकि दो वर्ष से छोटा है तो मैं इसमें अभी फरवरी से पानी बंद नहीं करूँगा, लेकिन कुछ कलियां अवश्य निकलेंगी। मैं उन कलियों को हाथ से चुटवा दूंगा। क्यों, ये भी मैं आपको बताता हूँ। मैं इन पर यूरिया का स्प्रे नहीं कर सकता क्योंकि मुझे इन्हें बढ़ाना है अभी। कारण नंबर एक। कारण नंबर दो, मुझे बरसात का फसल नहीं लेना है, क्योंकि सर्दियों के बाद मार्च में जो कलियां निकलनी शुरू होती हैं वो बरसात की फसल आती है और मुझे बरसात की फसल नहीं लेनी है। तो मैं इनसे सर्दियों की फसल लूँगा। तो मैं इनको ये अच्छी तेज़ी से बढ़ें और स्वस्थ रहें, इसके लिए जो अनावश्यक शाखाएं थी मैंने अभी से हटा दी है। प्रचुर मात्रा में इसको धूप मिल रही है, सभी शाखाओं पर धूप है, प्रचुर मात्रा में हवा मिल रही है और जो भोजन होगा, जितना भी ये शाखाएं भोजन ग्रहण करती, वो सब भोजन इन शाखाओं में जाएगा। ये इसका एक उदाहरण है और इसमें कोई ऐसा भी नियम नहीं है कि आप उन्हीं शाखाओं को काटिए। मैंने पहले भी कई वीडियो में बताया है कि आपको वे शाखाएं रखनी है कि जिनको आपके छत्रक का आधार बनेगा, यानी कि ये तीनों शाखाएं मैंने यहाँ से रखी हैं, ये दोनों यहाँ से रखी हैं। जब ये जाएंगी यहाँ से तो मैं इसे यहाँ से कट करूँगा और मेरा पौधा इतना बड़ा होगा और ये मुझे लगभग 15 से 20 किलो आराम से फल देगा। इसमें प्रारंभिक अवस्था में पहले दो साल में हमें पौधों के छत्रक का निर्माण करना है कि पौधों का तने मजबूत रहें, डालियाँ इतनी मजबूत रहें कि वो फलों का भार सहने के लिए तैयार रहें। अब जब मैंने इतनी अनावश्यक शाखाएं सब काट दी हैं तो जितना भी भोजन होगा इनमें जाएगा और ये बड़ी तेज़ी से बढ़ेंगी और फरवरी आते ही बहुत तेज़ी से बढ़ने शुरू हो जाएंगी। ये पंद्रह फरवरी के बाद आप देखना पौधे अच्छे लगने लगे हैं, स्वस्थ लगने लगे हैं। अब सवाल आता है कि आप छटाई किस समय करें। छटाई के लिए आपको उस टाइम देखना है कि जब ये पता चल जाए कि कौन सी शाखाएं आपका चयन करना है, क्या वो शाखाएं सही चल रही हैं। अगर वो सही चल रही हैं तो जो अनावश्यक शाखाएं हैं, जैसे यहाँ से देखें, ये मैंने काफ़ी हटाई हैं, जैसे ये देखिए, ये वाली मुझे नहीं चाहिए, ये वाली शाखा, तो इसको आप हटा दीजिए, इसको कटर से काट दीजिए। ये वाली जो शाखा है ये सकर है, ये मैंने आप लोगों को दिखाने के लिए ये सकर है।
तो इस पूरी टहनी में आप देखिए, ये सिर्फ एक शाखा है और ये बड़ी तेज़ी से बढ़ेगी और बड़ी मोटी हो जाएगी और बहुत अच्छे छत्रक का निर्माण करेगी। ये उसी प्रकार सत्य है कि जैसे एक थाली में कुछ भोजन रखा है, चार रोटी है, दाल है, सब्जी है। अब उसे अगर दो आदमी खाते हैं तो दोनों के जो है उसमें एक तीन खा सकता है, एक एक खा सकता है, दोनों दो दो भी खा सकते हैं। अगर तीन खाएंगे आदमी तो उनको एक एक रोटी ही लगभग मिलेगी। इसी प्रकार जो भी हम भोजन पौधों को देंगे वो सिर्फ अब हमारी उन शाखाओं में जाएगा जिनका के हमने सिलेक्शन किया है। इस बात को ध्यान में रखें। मैंने अपनी सभी वीडियो में बड़े विस्तार से बताया हुआ है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको कौन सी शाखाएं रखनी है। शाखाएं एक दूसरे के ऊपर ना आएँ, इस प्रकार एक दूसरे को क्रॉस ना करें, इस प्रकार रखिए। ये ऊपर को जाएगी, ये इधर को जाएगी, ये इधर को जाएगी। और मेरा देखिए इसके चारों तरफ देखिए घूमकर कि कितना अच्छा इसका जो है ना छतरक बनेगा। जब मैं इन दो पौधों की, अभी आप ध्यान से देख लीजिए, इस वीडियो का नंबर नोट कर लीजिए, जब मैं इनकी कटिंग मई में करूंगा तो इन दोनों पौधों को विशेष रूप से दिखाऊंगा, इस पूरे बाग को दिखाऊंगा और फिर मैं ये दिखाऊंगा कि देखिए शाखाएं कितनी मजबूत हो चुकी हैं, कितनी बड़ी हो चुकी हैं। और जब इन पर फूल आएंगे मैं आपको वो भी दिखाऊंगा कि कितनी मात्रा में आया है। ये इलाहाबादी सफ़ेदा का पेड़ है मेरे यहाँ पर। इसके बाद मेरा जी विलास का शुरू होता है। किसान साथियों, ये मैंने बताया था तो एक से डेढ़ वर्ष के पौधे की अगर आपने सितंबर या अक्टूबर में आपने कटिंग की है और उनकी शाखाएं कम से कम एक फीट की हो चुकी हैं या पौना फीट की हैं, तो आप उनमें से अनावश्यक शाखाओं को हटा दीजिए। वे शाखाएं हटा दीजिए जो सकर होती हैं, जिनकी आगे से बढ़वार ख़त्म हो चुकी है, उनको हटा दीजिए और केवल वे शाखाएं रखिए जो आपको फलों को नए कलियां निकलने के लिए, नई शाखाएं निकलने के लिए आपको रखनी है। किसान साथियों, ये मैंने आपको बताया कि डेढ़ वर्ष के पौधों में जिनमें सितंबर में हमने कटिंग की थी कि उनमें किस प्रकार छटिंग करें। इस समय जिन लोगों ने नहीं कर पाई, अगर उन्होंने देर से लगाए थे, मान लीजिए अगस्त सितंबर में पौधे लगाए थे, इस वर्ष लगाए थे अगस्त में, वो अभी छटिंग ना करें, वो करेंगे कटिंग और छटिंग करेंगे आपकी फरवरी के माह में। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।